भारत में covid उन्नीस दूसरी लहर ने उपन्यास घातक कोरोना वायरस से संक्रमित होने वाले बच्चों की संख्या में वृद्धि देखी। जबकि बच्चे हमेशा बीमारी के वाहक हो सकते हैं, अधिक बच्चे भी रोग सूचक बन रहे हैं। सेरो सर्वेक्षण के अनुसार 10 से 18 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों को उसी प्रकार का संक्रमण होगा जैसा वयस्कों को दूसरी लहर में हुआ था। इसका कारण वायरस में उत्परिवर्तन हो सकता है, जो इसे और अधिक संक्रामक बना रहा है। और इस आयु वर्ग को भी बीमारी के खिलाफ टीका नहीं लगाया गया है। हालांकि तीसरी लहर अकेले बच्चों को लक्षित नहीं करेगी। Indian academy of paediatrics IAP के अनुसार इसकी संभावना बहुत कम है कि तीसरी लहर मुख्य रूप से या विशेष रूप से बच्चों को प्रभावित करेगी। इसमें ये भी कहा गया है कि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि सी ओ वी I D उन्नीस संक्रमण वाले अधिकांश बच्चों को तीसरी लहर में गंभीर बीमारी होगी। उसी के बारे में बात करते हुए फोर्टिस हॉस्पिटल्स के पीडियाट्रिक इंटेंसिव केयर यूनिट के प्रमुख डॉक्टर योगेश कुमार गुप्ता ने भविष्यवाणी की है कि अधिकांश बच्चे बीमारी के खिलाफ अपनी जन्मजात सुरक्षा के कारण तीसरी covid उन्नीस लहर के दौरान भी स्पर्शोन्मुख या हल्के लक्षणों के साथ रहेंगे। बच्चों के फेफड़ों में एस दो रिसेप्टर्स कम होते हैं, इसलिए इन रिसेप्टर्स के लिए वायरस का बंधन कम होता है, इसलिए यह बीमारी कम गंभीर होगी। दूसरे, छोटे बच्चों में उच्च मेलाटोनिन, एक स्लीप हार्मोन स्तर होता है, जो कोविड के खिलाफ कुछ सुरक्षा प्रदान करने के लिए दिखाया गया है, हालांकि अभी भी अध्ययन के अधीन है। तीसरा, जीवन के पहले पाँच वर्षों के लिए बच्चे अपने नियमित टीके प्राप्त करते रहते हैं, जो उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली को सतर्क रखते हैं और अपने वयस्क समकक्षों की तुलना में अधिक सक्रिय होते हैं, इसलिए covid उन्नीस वायरस से बेहतर तरीके से लड़ते हैं। डॉक्टर गुप्ता हालांकि चेतावनी देते हैं, बहुत कम, मध्यम और साथ ही गंभीर मामले होने की संभावना है, खासकर उन बच्चों में जिन्हें पहले उल्लेख किया गया है। एक covid उन्नीस पॉजिटिव बच्चे के लक्षण बच्चों में देखे गए covid उन्नीस लक्षण वयस्कों में देखे गए लक्षणों के समान हैं। इस लहर के दौरान देखे जाने वाले अधिकांश सामान्य लक्षण सर्दी, खांसी, बुखार, शरीर में दर्द, सिरदर्द, गंध की कमी, आठ वर्ष की आयु हैं। हमने दूसरी लहर के दौरान उल्टी, पेट में दर्द, ढीले मल के रूप में पेट के नए लक्षण देखे हैं। महामारी के दौरान वायरस उत्परिवर्तित होने के कारण लक्षण भिन्न हो सकते हैं। डॉक्टर गुप्ता साझा करते हैं covid उन्नीस पॉजिटिव बच्चों का इलाज अधिकांश संक्रमण स्पर्शोन्मुख है, इसलिए बाल रोग विशेषज्ञ की देखरेख में घर में अलगाव पर्याप्त होना चाहिए। एक अच्छा आहार और हाइड्रेशन सुनिश्चित करें। बुखार के प्रबंधन के लिए साधारण पैरासिटामोल को छोड़कर किसी दवा की आवश्यकता नहीं है। खतरे के संकेतों के लिए बच्चे की निगरानी करना सुनिश्चित करें और लक्षणों के बिगड़ने पर चिकित्सा सहायता लें, डॉक्टर गुप्ता कहते हैं। उन्होंने आगे कहा कि अस्पताल में कॉमरेडिटी वाले बच्चों को देखा जाना चाहिए और मध्यम और गंभीर बीमारियों वाले लोगों को एच आईसीयू देखभाल सुविधाओं में भर्ती कराया जाना चाहिए। बच्चों के इलाज के लिए चिकित्सा के बुनियादी ढांचे को बढ़ाने के महत्व के बारे में बात करते हुए डॉक्टर गुप्ता कहते हैं, हमें अपने बाल चिकित्सा आईसीयू अस्पताल के बिस्तरों को बढ़ाना होगा। क्योंकि बच्चे छोटे वयस्क नहीं होते, उनकी जरूरतें और आवश्यकताएं अलग-अलग होती हैं, इसलिए हमें उन मुद्दों से निपटने के लिए तैयार रहना चाहिए। महाराष्ट्र, दिल्ली और कर्नाटक जैसे दूसरी लहर में covid 19 से सबसे ज्यादा प्रभावित राज्यों ने वायरस की संभावित तीसरी लहर में covid 19 प्रभावित बच्चों का समर्थन करने के लिए स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे की तैयारी शुरू कर दी है। covid 19 के खिलाफ बच्चों का टीकाकरण। कई विशेषज्ञों का मानना है कि नोवेल कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण कार्यक्रम का विस्तार बच्चों तक भी होना चाहिए। उसी के लिए क्लिनिकल परीक्षण किए जाने की आवश्यकता है। जबकि फाइजर की कोविड उन्नीस वैक्सीन विकसित देशों में बारह वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों को दी जा सकती है, अन्य टीकों के लिए शोध परिणामों की प्रतीक्षा है।